नमसकार दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंफॉरमेटिव होने वाली है क्योंकि आज बात करने वाला हूँ इसके एक्सपेक्टेड प्राइसिंग के और इसके फीचर्स क्या-क्या होने वाले हैं दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहला पाइंट वो है परिक्षन एपल के जो सबसे बड़ा एनालिस्ट है मार्क गुर्वन उनके नुसार M3 जो भी चीपसेट है दोर सोर से एपल इस पर कांट शुरू कर दिया है इसके साथे साथ M3 का जो प्रो वाले वारियंट है जैसे कि M3 Pro और M3 Mac उन सब चीपसेट पर भी कांट शुरू हो गया है बहुत जोरो सोरो से जैसे कि इस वर्स आपको देखने को मिला जो एपल की तरफ से पेश किया गया उसी परकार M3 वाले जो चीपसेट है वो भी आपको जो भी एपलेवल मैक मिनी है उसमें मिलेगा इसके साथ ह के साथ जो प्रो वाले हैं iMac में और आपको MacBook Pro में देखने को मिल जाएगा मार्क गुर्मन के नुसार M3 चीपसेट is at the final stage of production और इनिके नुसार जैसा कि आपको पता है कि M2 वाले सीरीज के साथ अभी जैसा मैंने बताया कि M2 वाले के साथ Mac मिनी देखने को मिला था और उसी के लिए यह असबस्त है confirm हो गया है इनके अनुसार यह लिक्स बिल्कुल confirm है और इसकी जोर सोर्स से तैयारी सुरू हो रही है दोस्तों इन सब के लिए आपको ज़्यादा दिन इंतजार नहीं करना है नेक्स्ट यह आपको देखने को मिली जागा लेकिन कब वो वीडियो म में M3 जो बेस वैरियंट आने वाला है मैक मिनी के उसके साथ क्या-क्या फीचर्स होने वाला है तो दोस्तों अभी M2 के बारे में बहुत सरा वीडियो में बना है उसमें इसके फीचर्स आपको पता है M3 मैक मिनी के साथ आपको 8-core CPU देखने को मिल जागा जिसमें 4-core जो है इसके साथ लॉंच किया जाएगा तो यह एक अच्छी ख़बर है आपको वेंचूरा नहीं देखने को मिलेगा जो लेटेस्ट उस समय का मैक वे सोनोमा रहेगा वही आपको 14 वर्जन के साथ देखने को मिल जाएगा और M3 चिपशिट का जो प्रोव वर्जन है दोस्तों व और इसके स्पेसिफिकेशन को चेक किया तो मुझे यही समझ में आ रहा है कि रैम को छोड़कर बाकी सारे स्पेसिफिकेशन जो है M3 और Mac Mini का जो भी आएगा इससे लैस्ट वो बिल्कुल सेम होने वाला है बाकी रैम जो है थोड़ा बढ़ा दिया गया है तो बस आपको द पढ़ रहा है एपल को यह M2 वाले जो वारियंट है और इसके जितने भी सीरीज है मैक हो आई मैक हो दुगना नुक्षान अभी शाहना पढ़ रहा है एपल को तो इनके नुसार इस नुक्षान को देखते हुए फिलहाल अभी तुरंत ऐसा कुछ नहीं होने वाला है अभी एपल जैसा कि पता है आपको कीच साल सिप्तमबर एक्टुवर में एपल के तरब से आइफों का सीरीज्वा वा melts से आने वाला है आइफ़ वीप्टिंऴ का का आने वाला है पूरा सी उसमें बहुत सरे श्OR शीय वात यस स में बहुत सार इनाहेंसमेंट और तो अभी एपल का पूरा फोकस जो है इन सब चीजों का है अक्तूबर और सेतंबर में इन सब चीजों पर लेकिन अभी मैक मिनी आई मैक्स और मैक्बूक पर ध्यान नहीं है और यह आपको रिलीज की बात कर लिया जाए तो जैसा कि गुर्मन साहब बताए हैं कि यह 2024 के अक्टूबर तक संभाबना है इसको देखने को दोस्तों अगर इसके प्राइस के बात कर लिया जाए तो इसका प्राइस के बारे में कोई नहीं है किसी को नहीं पता है कि कितना होने वाला है कुछ दिनों के बाद जैसा ही कोई अपडेट आएगा आप लोग के सामने मैं फिर एक वीडियो देखने को मिला जैसा कि आपने देखा कोई स्पेशिफिकेशन ज्यादा है रैम को बढ़ाया गया बाकी जीपीव सीप्यू का कौर वही है सेम है जो कि आपको मैक मिनी में मिल रहा है तो बिल्कुल वेट मत किजिए अगर आभी आपको लेना है तो बिल्कुल आभी उठा देखने को मिल जा रहा है सब का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है आप वहां से जरूर पर्चेस कीजिएगा इस गरीब की भलाई हो जाएगी तो फाइनली यही है कि अगर आपको लेना है तो ले लीजिए क्योंकि वेट करना ज्यादा समझदारी की बात नहीं है अ कर दो दो